नमस्कार, kashish news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। बेगूसराय के लाल rishi रंजन का की शहादत हो गई। देश के लिए उन्होंने शहादत दे दी। दरअसल एक लैंडमाइन विस्फोट में उनकी जान चली गई। ये आतंकियों की करतूत थी। वो तैनात थे सीमा पर और जम्मू-कश्मीर में, और इस दौरान उनकी उन, उनकी मौत हो गई, उनकी शहादत हो गई। अपनी ड्यूटी पर वो तैनात थे देश की सुरक्षा के लिए। तो इस बीच में जिस तरह से rishi कुमार का शव अब पहुंचने वाला है बेगूसराय, वो आ रहा है। इस बीच जो परिवार में लोगों के पहुंचने का तांता लगा हुआ है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह भी पहुंचे और कई जो स्थानीय नेता और विधायक और मंत्री तमाम लोग पहुंच रहे हैं उनके घर पर, और शव भी पहुंचेगा और पूरे राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। लेकिन इस बीच जो पूरा परिवार है गमजदा है और तरह तरह की बातें सामने आ रही हैं। दरअसल जो उनके पिता हैं वो बेगूसराय के रहने वाले हैं। बेगूसराय के जिला मुख्यालय के प्रोफेसर कॉलोनी निवासी हैं राजीव रंजन कुमार। उनके पुत्र थे rishi कुमार, उनकी शहादत हुई है और उसके बाद उन्होंने उनके बारे में हम आपको बता रहे हैं rishi कुमार के बारे में कि अब वो अब से कुछ ही दिनों के बाद वो अपनी छोटी बहन की शादी में बेगूसराय आने वाले थे, लेकिन उससे पहले rishi ने देश के लिए शहादत दे दी। तो ये हम आपको पूरी खबर बताते हैं कि क्या कुछ है। उन्होंने एक साल पहले ही भारतीय सेना ज्वाइन किया था। 30 अक्टूबर को सुंदरवन सेक्टर के रोजरी नौसेरा में एक ब्लास्ट के दौरान वो शहीद हुए। तो ये 30 अक्टूबर यानी कल की घटना है जो उन वो शहादत हुई है उनकी। तो आपको बताएं कि शहीद rishi कुमार जो है मूल रूप से लखीसराय के पिपरिया के निवासी थे, लेकिन कई दशक पूर्व से जीडी कॉलेज के ही समीप पिपरा रोड में घर बनाकर रह रहे थे। उनके पिता जो थे rishi के दादा रिफाइनरी में कार्यरत थे, जो रिटायरमेंट के बाद बेगूसराय में ही बस गए थे। मौत की खबर के बाद अब परिजनों के बीच कोहराम मचा हुआ है। तो आपको ये बता रहे हैं बेगूसराय से जो खबर आ रही है, पिता का कहना है, जो पिता राजीव रंजन है, उनका कहना है कि मुझे कर्नल का फ़ोन आया था, तकरीबन सात बजे ये सूचना मिली कि वह शहीद हो गया है। चार दिन पहले ही माँ से बात हुई थी, वह अपनी बहन की शादी में आने वाला था। उनतीस नवंबर को छोटी बहन की शादी थी। तो पिता ये कहते कहते भावुक हो जाते हैं, आंखों में आंसू आ जाते हैं कि बेटा जो अपनी बहन की शादी में आने की तैयारी कर रहा था, बहन छोटी बहन की शादी थी और उसके लिए वो तमाम तैयारियां कर रहा था, लेकिन अपनी बहन की शादी में शिरकत करने से पहले वो देश के लिए उसने शहादत दे दी। तो पिता को गर्व भी है, दुख भी है कि बेटा चला गया, लेकिन उसने देश के लिए शहादत दी, इसका शायद गर्व भी है उन्हें।
परिवार ही है। मैं स्वयं भी एयरफोर्स में बीस साल सेवा दे के निवृत्त हुआ। उसकी बड़ी बहन अभी भी आर्मी में मेजर ही है। अब दुर्भाग्य है, इतनी जल्दी एक साल भी पूरा नहीं किया है अभी और चला गया। जाना और रहना कह नहीं सकते हैं। कहीं भी रहता यदि उसकी आयु इतनी ही रही होती तो जा सकता था। हाँ, ये बात ज़रूर थोड़ा सा मन को शांति दे जाती है कि देश के लिए वो लड़का चला गया। नहीं, शहादत तो उसकी कल शाम हुई थी। उसके यूनिट से ही जानकारी हम लोगों को छः बजे के आसपास मिली थी कि वो अब नहीं रहा।
तो आपको बता रहे हैं कि वो जो पूरी खबरें बता रहे हैं घर वालों के मुताबिक कि शनिवार की शाम वो अपनी टीम के साथ पाकिस्तान के बॉर्डर इलाके में गश्त कर रहे थे। इसी दौरान शाम करीब छः बजे विस्फोट हुआ, जिसमें rishi समेत दो जवान शहीद हो गए, जबकि चार जवान गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना की सूचना के बाद rishi के रिश्तेदार उनके घर पहुंचे हुए हैं और इधर इकलौते पुत्र के निधन से माता पिता का रो रो कर बुरा हाल है। पूरा परिवार रो रहा है, गमजदा है। वो इकलौता जो rishi की दो बहनें हैं और वो इकलौते बेटे थे अपने माँ बाप के। तो परिजनों ने बताया है जैसा कि rishi की छोटी बहन की उनतीस नवंबर को शादी थी और 22 नवंबर को वो बेगूसराय आने वाले थे अपनी बहन की शादी की तैयारी के सिलसिले में। बहन को विदा करना था डोली पर बिठाकर, लेकिन बेटा पहले ही देश के लिए शहीद हो गया। तो बेगूसराय के लाल को सलाम है। बेगूसराय के लाल ने अपनी ड्यूटी निभाते हुए देश के रक्षा के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर दी। बने रहिए कशिश न्यूज़ के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।